Hello everyone, welcome to Recognition I A S. तो हम लोग स्टार्ट कर रहे थे हमारी Prelims Lockdown series और इसमें हम लोग देख रहे थे हमारा Economics का चैप्टर, जिसमें हम लोगों ने पांच चैप्टर्स में काफी कुछ देख रखा है, monetary policy, banking all that, और आगे पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सब देखने के बाद आज हमारा टॉपिक जो होने वाला है वो टॉपिक है हमारा Inflation का टॉपिक। थोड़ा सा टॉपिक ट्रिकी है, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, लेकिन यहाँ पर जो मैक्सिमम जो पुरानी नॉलेज है आपकी वही यूज होने वाली है, क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा सा पुराने के चैप्टर्स के नॉलेज को, पुराने चैप्टर्स के इंफॉर्मेशन को इंक्लूड करता है। स्टार्ट करने से पहले दो बातें। पहली बात कि कल मुझे काफी फोन्स आए, कॉल्स आए, उसमें क्या है लोगों ने कई सारे अपने डाउट्स रेज किए, तो क्विकली मैं दो मिनट आपको पहले कुछ रिस्ट्रिक्ट करना चाहूंगा। देखिए, पहली डाउट जो लोगों को सामने आई कि एक साथ सारा सब्जेक्ट आप लोग पढ़ने लग रहे हैं, हिस्ट्री भी पढ़ना है, geography पढ़ना है, Economics भी पढ़ना है, सारा सब्जेक्ट एक साथ नहीं पढ़ा जाता है। अगर आप पहले पढ़ाई कर रहे हैं तो आप केवल एक सब्जेक्ट कंटिन्यू करके लेके चलिए और जो भी आपने सब्जेक्ट पढ़ रखा है उसको आप लोग रिवीजन करिए। केवल एक साथ दो सब्जेक्ट की पढ़ाई यहां पर इस एग्जाम में नहीं हो पाएगी। कोई क्लास एट क्लास नाइन का एग्जाम थोड़ी ना है कि आप एक साथ दसियों सब्जेक्ट लेकर के चल रहे हैं। It is impossible to tackle, ठीक है। और बाकी दूसरे क्या कर रहे हैं उससे आपको मतलब नहीं होना चाहिए। दूसरे लोग, अब दूसरे लोग ऑलरेडी पढ़ाई करके रखे हुए हैं, आप उस समय सो रहे थे, ये आपकी गलती है। आपको देखना है आपका प्रेजेंट, अपना प्रेजेंट, दूसरे का प्रेजेंट नहीं देखना है। दूसरा क्या कर रहा है उससे कोई मैटर नहीं होना चाहिए। और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल चीज क्या होती है, नंबर ऑफ फोन कॉल्स। आप दसियों फोन लोगों को फोन करेंगे कि भाई क्या पढ़ रहे हो क्या नहीं पढ़ रहे हो, तो ऑब्वियसली वहां पे माइंड जो है वो डाइवर्ट होता है। तो इसके लिए मैं यही कहूंगा, सिंपल सी बात है, stick to your schedule, stick to your curriculum. अपने हिसाब से आप देखिए, आपको एग्जाम देना है, अपना एग्जाम देना है, you will be responsible whatever be your result. तो इस वजह से आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, पहली चीज ये। तो दूसरी चीज कि इतना सारा एक साथ हो जा रहा है, कैसे करें? तो देखिए, इतना सारा एक साथ हो जा रहा है, क्यों इतना सारा एक साथ हो जा रहा है? हर रोज वीडियो पड़ती है, हर रोज आपको कंप्लीट करना होता है। तो एक दिन आप अगर सो जाएंगे तो सीधी सी बात है, अगले दिन तो आपको उसका हर्जाना भुगतना ही पड़ेगा। तो इसलिए एक शेड्यूल बनाइए, शेड्यूल में रहना है। आप एस्पिरेंट हैं, एस्पिरेंट का मतलब होता है कि वो तलवार की नोक पे रहता है। तो काफी ये सब बातें हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। अदरवाइज जो होती है, एग्जाम में चार लाख लोग बैठते हैं, फिफ्टी परसेंट तो सीरियस ही होते हैं। उस दो लाख में आप काउंट कर लीजिए अपने आप को मानते हैं या बाहर मानते हैं। बाहर मानते हैं तब तो पंचवर्षीय योजना लेकर के बहुत लोग पढ़ाई कर रहे हैं।
चलिए खैर, coming back to our discussion, आते हैं वापस से डिस्कशन पे। अपने Inflation का टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं आज। ये हमारी कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं जिसको आप लोग देख करके रीच आउट कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। इसके अलावा हमारी face to face classes Hariom Nagar में रन कर रही होती है। Coming back to our courses, these are our available courses, जिसमें Prelims के कोर्सेज है, मेंस के कोर्सेज है। You can also subscribe us for test series for your better preparation and your evaluation. Okay, आते हैं हम लोग जरा अपने Inflation के टॉपिक पे। देखिए, इस Inflation के टॉपिक पे हमारा जो फोकस रहेगा वो फोकस रहेगा बेसिकली फिस्कल पॉलिसी की ओर में। फिस्कल पॉलिसीज, ये फिस्कल पॉलिसी किसके द्वारा ली जाती है? ये ली जाती है गवर्नमेंट के द्वारा। क्लियर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और दूसरी जो होती है वो होती है मॉनेटरी पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी के तौर पे हमें देखना होता है, और ये मॉनेटरी ली जाती है किसके द्वारा? आर बी आई के द्वारा। तो यानी कि Inflation को टारगेट करने के लिए दो इंस्टीट्यूशंस हैं, one institution is government and another is R B I, और ये होती है थ्रू बैंकिंग एक्टिविटीज। क्लियर, ये हो जाती है थ्रू बैंकिंग एक्टिविटीज। ओके, अब हम जरा आते हैं, देखते हैं Inflation का मतलब क्या होता है। What is the meaning of inflation? कोई भी आपसे पूछे Inflation का मतलब क्या होता है, Inflation का मतलब होता है हिंदी में जैसे महंगाई। अब ये महंगाई है क्या? महंगाई का मतलब है कि अगर मान लीजिए लास्ट ईयर लास्ट ईयर आपकी इनकम सौ रुपए थी और उस सौ रुपए पे आप पांच रुपए का मान लेते हैं कि पार्ले जी आप खरीद पाते थे लास्ट ईयर। इस ईयर क्या है, आपकी इनकम डजंट मैटर सौ रुपए है, एक सौ पचास रुपए, एक सौ पंद्रह रुपए है या नब्बे रुपए है, अगर पार्ले जी का दाम पांच रुपए से बढ़ करके छह रुपए हो गया है, यानी एक रुपए की इंक्रीज हो गई है। क्लियर, यानी इसमें बीस परसेंट वैल्यू इंक्रीज हो गई है, और ये आप बोल सकते हैं this is inflation. तो दाम जब भी बढ़ रहा होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं inflation. Inflation is basically what? It is a persistent rise in the price of goods and services. तो जो भी प्राइस राइज होगा, चाहे वो गुड्स का हो चाहे सर्विसेज का हो, उसे हम लोग बोलेंगे कि that is the inflation. अब ये देखिए कई तरीके से हो सकता है। एक हो सकता है जहां पर पांच रुपए से ये छह रुपए पे बढ़े, हो सकता है पांच रुपए से ये आठ रुपए पे बढ़े, हो सकता है पांच रुपए से ये दस रुपए हो जाए। यानी कि हुआ क्या है, यहां पर एक रुपए का इंक्रीज या फिर बोल सकते हैं कि ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो गया है। यहां पर अगर देखा जाए तो देखिए सिक्सटी परसेंट इंक्रीज हो गया है। यहां पर अगर देखा जाए तो देखिए हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो गया है। हो सकता है कि वैल्यू और बढ़ करके ट्वेंटी रुपीज चले जाए, तो ये फोर हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हमें देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि जो परसेंटेज इंक्रीज है वो अलग अलग है, और इस परसेंटेज इंक्रीज के बेसिस पे ही हम लोग Inflation को अलग अलग तरीके से बोलते हैं।
जैसे जो स्मॉल मतलब बीस परसेंट Inflation है, इसको हम लोग नॉर्मल Inflation बोल देते हैं। जो साठ परसेंट Inflation होती है हायर हायर Inflation हो जाती है। हंड्रेड परसेंट या चार सौ परसेंट Inflation हो जाती है, इसको बोलते हैं हम लोग hyperinflation हो गई है। ठीक है, तो इस तरीके से ट्रॉटलिंग Inflation, तो इस तरीके से नंबर ऑफ Inflation हो जाती है। ये आपके हालांकि जो होता है एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, बस हाँ आपको एक आइडिया होना चाहिए कि Inflation कितना होना चाहिए, कितना Inflation हेल्दी होता है, क्यों होता है, Inflation की मार्केट में जरूरत है या नहीं है, ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में। एंड ऑफ this chapter पे आपको ये सारी इंफॉर्मेशन क्लियर हो जाएगी। अगर हम लोग बात करें कि कॉजेज ऑफ Inflation क्या है, क्या क्या रीजन हो सकते हैं Inflation के लिए, महंगाई के लिए क्या क्या रीजन हो सकते हैं, तो देखिए अगर बात करते हैं पहली चीज, सबसे पहला जो रीजन हो सकता है वो हो सकता है डिमांड पुल। अब ये डिमांड पुल वाली चीज क्या है, मान लेते हैं सपोज कि आप थ्री फ्रेंड्स हैं, तीन लोग हैं, तीन दोस्त हैं। आप कहें कि चलो यार नया मूवी लगा है चलते हैं देखने। उसमें से एक बंदा बहुत ही ज्यादा जो होता है एक्साइटेड, वो कह रहा है first day first show, first day first show. आप लोग कहे ठीक है भाई चलो फर्स्ट डे फर्स्ट शो चला जाएगा। मूवी देखने गए और आप जो है बुक माई शो पे आपने टिकट बुक नहीं किया था, वहां पर जाते हैं पता चलता है कि ये पूरा का पूरा हॉल बुक हो चुका है, ठीक है, हाउसफुल चल रही है। अब आप एक ऑप्शन मुंह लटका करके वापस आ जाएंगे, दूसरा ऑप्शन अपॉर्चुनिटी तलाश करेंगे। अपॉर्चुनिटी तलाश करने का मतलब आप खोजेंगे ब्लैक में टिकट। अब ब्लैक में टिकट का मतलब क्या होता है कि you are the needy ones, आपको जरूरत है और आप कुछ भी प्राइस देने के लिए तैयार बैठे हुए हैं, यानी कि आपकी परचेजिंग काफी हाई हो रखी है, पैसा आपके काफी ज्यादा है और इस परचेजिंग के लिए सौ रुपए का आइटम भी आप एक सौ पचास रुपए देने को तैयार बैठे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि डिमांड हाई है। तो आपने बेसिकली किसी एक दाम, किसी एक भी गुड्स का दाम या सर्विसेज का दाम पचास परसेंट तो आपने खुद इन्फ्लेट कर दिया, और आपने जो होता है इंक्रीज करने के कारण ये जो Inflation होती है इसी को हम लोग बोलते हैं डिमांड पुल Inflation. होता कब है ये? होता तब है जब परचेजिंग पावर कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि मार्केट में जब लिक्विडिटी काफी हाई हो जाती है। मार्केट में लिक्विडिटी हाई कहने का मतलब क्या हो गया? मार्केट में लिक्विडिटी हाई कहने का मतलब हो गया कि अभी लोगों के पास करेंसी, पैसे काफी ज्यादा हो रखे हैं। तो ज्यादा रहेंगे तो सीधी सी बात क्लियर हो गया क्या चीज है डिमांड पुल Inflation, जहां पर लोगों के पास पैसा बहुत ज्यादा है, परचेजिंग काफी ज्यादा हो गई है और सामान का दाम तो खैर वही है। क्लियर हो गया क्या चीज है? ओके, अब देखिए इसको दूर कैसे किया जाए, हम लोग साथ साथ में बात भी करेंगे दूर कैसे करना है, क्योंकि हम लोगों ने फिस्कल पॉलिसी भी पढ़ रखा है और साथ में हम लोगों ने मॉनेटरी पॉलिसी भी पढ़ रखा है। तो हम लोग दोनों पॉलिसी के जरिए हम लोग चेक करेंगे कि क्या तरीके अपनाए जा सकते हैं Inflation को कंट्रोल में लाने के लिए।
अब देखिए यहां पर क्या है, मार्केट में लिक्विडिटी ज्यादा है, यानी कि हमें कुछ यहां पर मॉनेटरी पॉलिसी अपनाना पड़ेगा। मॉनेटरी पॉलिसी या कह सकते हैं कि हमें थोड़ा सा यहाँ पे मेजरमेंट लेना पड़ेगा, और यहाँ पे मेजरमेंट लेगी हमारी आरबीआई। आरबीआई क्या करेगी यहाँ पर, चूंकि मार्केट में पैसा बहुत ज्यादा हो रखा है, वो क्या करेगी, रेपो रेट को क्या करेगी बताइए, घटाएगी या बढ़ाएगी? पॉज करिए वीडियो, सोचिए क्या हो सकता है। देखिए यहां पर मान लेते हैं this is our economy, यह हमारी इकोनॉमी है और यहां पर हमारी आरबीआई है। हुआ क्या है, यहां पर लिक्विडिटी काफी ज्यादा मेंटेन हो गई है, यानी यहां पर पैसा बहुत हो गया है, यानी यहां से पैसा अब आरबीआई में ट्रांसफर करना पड़ेगा, आरबीआई से सिक्योरिटी यहां पर देनी पड़ेगी। अब इसके लिए क्या करेंगे, रेपो रेट को आपको क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। बढ़ा देंगे तभी जो पैसा इधर से इधर जा रहा था वो अब ये वाला अमाउंट कट जाएगा और पैसा रिटर्न बैक होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से यहां पर आपको करना क्या पड़ेगा कि रेपो रेट आप एक इंक्रीज कर देंगे मार्केट में लिक्विडिटी को खत्म करने के लिए, कम करने के लिए। क्लियर हो गया क्या चीज है? ओके, तो यहां पर हमें कुछ मॉनेटरी पॉलिसी जो अपनानी होगी वो इस तरीके की अपनानी पड़ेगी। रेपो रेट को बढ़ा देना पड़ेगा जिससे ज्यादा लोन लोग लोन ना ले पाए, और लोन तभी लेंगे जब बैंक वाले पैसा पाएंगे। बैंक वाले पैसा कब पाएंगे? जब रेपो रेट कम रहेगा। अगर बढ़ा दिया जाएगा तो बैंक वाले पैसा नहीं पाएंगे, पैसा नहीं पाएंगे तो आगे लोन नहीं देंगे, लोन नहीं देंगे तो लिक्विडिटी कम हो जाएगी। क्लियर हो गया क्या चीज है? चलिए खैर, तो ये हम लोगों ने देखा कैसे हमें इसको मेजर भी लेना होगा। नेक्स्ट आती है cost push inflation. Cost push का मतलब क्या है? जैसे मान लेते हैं कि सपोज कोई एक गुड बनाना है, कोई एक गुड बनाना है, और कोई एक गुड बनाने का मतलब मान लेते हैं कि हमारा पार्ले जी ही बनाना है। पार्ले जी बनाने के लिए देखिए कुछ रॉ मटेरियल्स लगते हैं। तो जो रॉ मटेरियल लगते हैं उसमें क्या लगता है? फ्लोर लगता है, फ्लेवर लगता है, इसके अलावा कुछ स्वीट वगैरह लगती है, ठीक है, बाकी एनर्जी लगेगी बेक करने के लिए, और फिर गवर्नमेंट नॉर्म्स वगैरह बाकी सब चीजें हो जाती हैं। अगर मान लेते हैं कि फ्लोर का दाम जो पहले मान लेते हैं कि हंड्रेड रुपीज था वो बढ़ करके अब टू हंड्रेड पे चला गया है, यानी क्या हुआ, इसमें हंड्रेड परसेंट इंक्रीज देखने को मिला है। This is because of agricultural failure मान लेते हैं, ठीक है, एग्रीकल्चरल फेलियर हुआ जिसके कारण से जो भी इसको फ्लोर मिल सकती थी वो फ्लोर नहीं मिल पाई और अल्टीमेटली जो है इसका पैसा राइज कर गया। अब पैसा राइज कर गया तो ओवरऑल जो इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट आ रही होगी, जो मान लेते हैं पार्ले जी पांच रुपए वाले को बनाने के लिए चार रुपए अगर प्रोडक्शन कॉस्ट आ रही थी, अब ये बढ़ करके आठ रुपए पे चली जाएगी। क्यों? क्योंकि हंड्रेड परसेंट यहां पर हमें इंक्रीज देखने को मिल रहा है। अब पार्ले जी कंपनी क्या है, ऐसा तो है नहीं कि ये जो प्रोडक्शन हुआ है या फिर कह लीजिए जो महंगाई हुई है वो अपने घर से भरेंगे। ये क्या करेंगे, अपना जो प्रॉफिट था उसको कम करेंगे, कम जरूर कर देंगे, लेकिन प्राइस जो इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग में लगाई है, जो प्रोडक्शन में लगाई है, वो पैसा तो वसूलेंगे ही, यानी इसकी प्राइस को अधिक से अधिक ये क्या करेंगे, कम से कम आठ रुपए तो लेंगे ही लेंगे। तो पांच रुपए वाली चीज अब बढ़ करके आठ रुपए पे चली गई है। क्यों? क्योंकि इनका जो रॉ मटेरियल था वो ही अब महंगा हो गया है। तो रॉ मटेरियल के महंगा होने के कारण में यानी कॉस्ट पुश हो गया है, ये यहां पर कॉस्ट जो है वो बढ़ गई है, रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट बढ़ गई है, जिसके कारण से Inflation आ गया है। क्लियर हो गया कॉस्ट पुश का मतलब क्या है? अब देखिए अगर कॉस्ट पुश हो रहा है, सपोज ये हमारी कॉस्ट पुश हो रही है, तो इसको कंट्रोल कैसे करें, क्या होना चाहिए कंट्रोल मेजर? अब देखिए यहां पर आर बी आई कुछ नहीं कर सकती है क्योंकि आर बी आई का कोई काम नहीं है। यहां पर किया क्या जा सकता है, एक ऑप्शन है कि किसी तरीके से इन्वेस्टमेंट को इकोनॉमी में बढ़ा दीजिए। इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो पार्ले जी पैसा पा जाएगा, पार्ले जी पैसा पा जाएगा तो ये जो इन्फ्लेशनरी मेजर है ये नहीं जनता से वसूलेगा। क्यों? क्योंकि प्राइस अट्रैक्टिव रखनी है, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को इंश्योर करना पड़ेगा कि ये एग्रीकल्चरल फेलियर टाइप की कोई चीज अगर हो रही है तो उसका इफेक्ट मार्केट प्रोड्यूस पे नहीं पड़ना चाहिए। तो जो भी एग्रीकल्चरल या कोई भी फेलियर हो रहा है, इस फेलियर का मार्केट में impact, no impact on market या very less impact on market होना चाहिए। क्लियर? तो ये जो चीज रहेगी वो सीन रहेगा। इसके अलावा there is a possibility of cartelization. लोग जो होती है मतलब चीजों को रोक लेते हैं, ये रोकना नहीं होगा, यानी कि यहां पर जो भी मिडल मैन स्टॉकिंग कर लेता है वो स्टॉकिंग वाली चीज हमें देखनी पड़ेगी। नंबर फोर, हमें कुछ स्टोर करके रखना पड़ेगा ताकि जो ये प्राइस राइज हुई है वो प्राइस राइज होने ना पाए। तो these are some measures जो गवर्नमेंट को लेने पड़ेंगे और इन गवर्नमेंट के मेजर के बाद हमें इस Inflation पे कंट्रोल देखने को मिलेगा। क्लियर हो गया क्या चीज है? ओके, तो ये हो गई हमारी कॉस्ट पुश Inflation. नेक्स्ट आती है हमारी इंपोर्टेड Inflation. इंपोर्टेड Inflation कब होगा? जब कोई चीज आप इंपोर्ट कर रहे हैं। इंपोर्ट करने के लिए आपको करना क्या होता है कि जो भी करेंसी है उसको कन्वर्ट करना होता है डॉलर में या जहां पर भी आप करेंट जो भी ट्रेड कर रहे हैं। अब इसमें है क्या, रुपए का डॉलर में चाहे यूरो में या जिसमें भी आप ट्रेड कर रहे हैं उसकी अपनी एक एक्सचेंज वैल्यू होती है। अगर ये एक्सचेंज वैल्यू गिर गई है तो ऑब्वियसली जो इंपोर्टेड आइटम है वो अब महंगा पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि पेट्रोल की प्राइस है, पेट्रोल प्राइस, ठीक है, पेट्रोल प्राइस मान लेते हैं कि हंड्रेड डॉलर पर बैरल है, सपोज हंड्रेड डॉलर पर बैरल है। उस समय जो हमारी एक्सचेंज रेट चल रही है वो चल रही है सेवेंटी रुपीज, मतलब एक डॉलर।
ठीक है। यानी इसमें हुआ क्या, हमें कितना पेट्रोल मिल जाएगा, इसमें हमें पेट्रोल मिल जाएगा नियर अबाउट समझ लीजिए कि one point four five one point four six petrol मिल जाएगा, ठीक है। हंड्रेड डॉलर इतना पेट्रोल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मिल जाएगा, यानी कि हमें नियर अबाउट एक डॉलर के लिए कितना देना पड़ेगा, नियर अबाउट वन फोर्टी फाइव या कह लीजिए कि जो भी यहां पर प्राइस लग रही है उस हिसाब से हमें देना पड़ जाएगा। लेकिन अगर यही रुपीज, यही जो रुपए की वैल्यू है, यही जो डॉलर की वैल्यू है, ये बढ़ करके हंड्रेड रुपीज हो जाता है एक डॉलर में, एक डॉलर में ऑब्वियसली ये प्राइस क्या हो जाएगी, काफी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि मार्केट में जब इसकी रेट आएगा तो मार्केट में इसका रेट काफी हाई रेट आ जाएगा। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो इस तरीके की जो इंपोर्टेड Inflation होती है वो बेसिकली होती है एक्सचेंज रेट से रिलेटेड। नेक्स्ट अगर देखते हैं, नेक्स्ट आती है स्ट्रक्चरल Inflation. अब ये स्ट्रक्चरल का मतलब क्या होता है? स्ट्रक्चरल का मतलब शुरू से ही हम लोग देख रहे हैं, this is related with ढांचा। मतलब जब भी कंपोनेंट में कोई प्रॉब्लम आती है, इस कंपोनेंट के कारण अगर कोई Inflation होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रक्चरल Inflation. जैसे फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने, सपोज गवर्नमेंट ने कॉर्पोरेट को फ्री हैंड दे दिया, मान लेते हैं कॉर्पोरेट को फ्री हैंड दे दिया। अब इससे, या फिर एक काम करते हैं, कॉर्पोरेट को फ्री हैंड नहीं देते हैं, एक काम करते हैं, गवर्नमेंट ने क्या किया, इसेंशियल आइटम की लिस्ट में कुछ इसेंशियल आइटम्स को बढ़ा दिया। इसेंशियल आइटम, इसेंशियल आइटम में क्या होता है कि आपको प्राइस को ज्यादा बढ़ा बढ़ा नहीं सकते हैं, नॉर्मल रख सकते हैं। तो अगर मान लीजिए कि इसेंशियल आइटम में सपोज साबुन को रख दिया गया, सोप को रख दिया गया, अब सोप जो है वो पांच रुपए से ज्यादा नहीं बिक सकता है, चाहे वो डिटॉल हो, चाहे डव हो, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। अब इसमें क्या होगी, जो भी कंपनी होंगी वो क्या करेगी, कंपनी अगर मान लेते हैं प्रोडक्शन कॉस्ट किसी के पच्चीस रुपए पड़ रही है, अगले पल उसको पांच रुपए करना पड़ेगा। अब वो करेगी क्या, जो यहाँ का ट्वेंटी रुपीज है सीधे सीधे वो दूसरे किसी प्रोडक्ट में जो भी इसेंशियल आइटम के प्रोडक्ट में नहीं होगा उसमें सीधे सीधे ऐड करेगी और मार्केट में लॉन्च कर देगी। इससे हुआ क्या, प्राइस में आपका कोई भी चेंज नहीं आया ओवरऑल, लेकिन क्या हुआ है कि इसकी प्राइस में जहां पर इसेंशियल आइटम आपने सोप को बना दिया वो तो पांच रुपए चली गई, लेकिन जो बाकी के प्रोडक्ट हैं जैसे मान लेते हैं कि बॉडी वॉश हो गया या शैम्पू हो गया, उसकी प्राइस राइज कर गई। क्यों राइज कर गई? Because of this structural problem. तो इस तरीके की जब Inflation आती है तो उसको बोलते हैं हम लोग स्ट्रक्चरल Inflation. क्लियर हो गया? स्ट्रक्चरल का मतलब क्या है, जब आप किसी एक कंपोनेंट पे फोकस करके किसी एक कंपोनेंट को स्ट्राइक कर रहे होते हैं तो वो बन जाती है स्ट्रक्चरल Inflation. क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा नेक्स्ट आता है स्पेक्यूलेशन। स्पेक्यूलेशन का मतलब क्या होता है? जनरली ये ये सब चीजें कमोडिटी मार्केट में जाती हैं, कमोडिटी मार्केट में। फॉर एग्जांपल, जैसे छोटी सी एग्जांपल बात करेंगे, मान लेते हैं कि ऑनियन है, प्याज।
ये आता है हमारा महाराष्ट्र से, ये आता है हमारा महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में क्या हुआ, सपोज कि गवर्नमेंट फॉल कर गई, गवर्नमेंट फॉल कर गई, या फिर एक स्पेक्यूलेशन हो जाती है कि गवर्नमेंट फॉल होने वाली है, या एक स्पेक्यूलेशन हो जा रही है कि गवर्नमेंट अब आगे जाकर के महाराष्ट्र का बॉर्डर सील करने वाली है। तो ये एक स्पेक्यूलेशन है, हो सकता है केवल और केवल बनाया गया हो ये, या हो सकता है रियलिटी हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन this is just a speculation, जहां पर आप अंदाज कर रहे हैं कि ऐसा होगा। तो जब भी अंदाज करेंगे, सीधी सी बात है कि ऑनियन का जो ये इनपुट आ रहा है, जो ऑनियन आ रही है मान लेते हैं यूपी में, वो अब ऑनियन आने का जो रेट रहेगा, जो ऑनियन की क्वांटिटी आएगी वो ऑब्वियसली कम हो जाएगी। कम होगी ऐसा स्पेकुलेट किया गया है, अभी कम हुई नहीं है, लेकिन इसको पहले से ही कंपनसेट करने के लिए दुकानदारों ने क्या किया, जो onion twenty rupees पर केजी बिक रही थी उसको अब ट्वेंटी फाइव रुपीज पर केजी कर दिया। क्यों? स्पेक्यूलेशन कि आगे जाकर के क्वांटिटी कम हो जाएगी, कम होगी तो थोड़ा थोड़ा महंगा करना शुरू कर देते हैं। तो इस स्पेकुलेशन के कारण ये एक Inflation आ गया। क्लियर हो गया क्या चीज है? छोटा सा एग्जांपल और लेते हैं, एक काम करते हैं रियल एस्टेट में आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। रियल एस्टेट, मान लीजिए कोई एक बंजर जमीन है जहां पर कोई कुछ नहीं देख रहा है, तो बंजर जमीन को कारण से क्या हुआ कि वहां का जो जो भी रियल एस्टेट का जो भी प्रॉपर्टी का रेट था, जो जमीन वगैरह का रेट था, मान लेते हैं वो four hundred rupees per square per square feet है, ठीक है, ये मान लेते हैं रेट है। अगले ही दिन क्या होता है कि रियल एस्टेट सेक्टर में ही गवर्नमेंट कहती है कि यार मैं वहां पर जा करके एक कॉरिडोर बनाना चाहता हूं, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनेगा उस इलाके में, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर होगा क्या, इस स्पेक्यूलेशन अभी हुआ हुआ नहीं है, करेंगे, this may be, इसको पॉलिसी में बना सकते हैं हम लोग आगे जाकर के। अगले ही दिन इसका रेट क्या हो गया, अगले ही दिन क्या हो गया, six hundred rupees per square feet, two hundred rupees का मार्जिनल इंक्रीज आ गया। क्यों? क्योंकि स्पेकुलेशन हो गई है कि आगे जाकर के ये एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में आने वाला है। तो इस तरीके से रियल एस्टेट का सेक्टर भी क्या हुआ, स्पेकुलेशन के शिकार हो गया। तो इस तरीके की जो Inflation होती है उसको हम लोग बोलते हैं स्पेकुलेशन। नेक्स्ट आती है cartelisation of producers. Cartelisation of producer में क्या होता है, यहां पर एक एग्जांपल लेंगे हम लोग ओपेक का, ठीक है, oil producing and export countries जितनी भी है, जनरली क्या है, अरब की कंट्रीज है, इसमें इराक हो गया, ईरान हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, यू ए ई हो गया, फिर इसके बाद आपका number of countries are there, Yemen हो गया, इसके अलावा वेनेजुएला, ठीक है, वेनेजुएला हो गया। तो ये सारी कंट्रीज हैं जो ओपेक में आती हैं। Many more countries are also there, तो आपको इतना ज्यादा डिटेल में देखने की जरूरत नहीं है कि बहुत सारी कंट्रीज जहां पर होती है, इंडिया पार्ट नहीं है, बस आप ये ध्यान रखिए इसका इंडिया पार्ट नहीं है क्योंकि इंडिया एक्सपोर्ट नहीं करता है। ओके, तो इन कंट्रीज ने क्या किया, ये अपना एक ग्रुप बना के रखे हैं, लेकिन इनमें कोई एग्रीमेंट नहीं है।
एग्रीमेंट नहीं है। वेनेजुएला हालांकि अभी तुरंत बाहर भी निकल गया है, कतर भी बाहर निकल गया है, ये सब करंट अफेयर्स है, ठीक है। एग्रीमेंट नहीं है, एग्रीमेंट नहीं है तो ये क्या है, आपस में केवल और केवल आपसी सहमति से कह सकते हैं कि म्यूचुअल कंसेंसस से ये लोग जुड़े हुए थे अपने पास में। अब एक बंदा अगर जैसे ही वो रूठ जाएगा, जैसे ही उसको कुछ गुस्सा उस्सा आएगा, वो कहेगा कि हम जा रहे हैं अपने घर, हम नहीं तुम्हारे ओपेक में रहेंगे। तो this is basically cartelization. Cartelization का मतलब क्या है, ये सारी जितनी भी आ, मतलब ओपेक की कंट्रीज हैं वो कहती हैं कि ऑयल का प्राइस हमें कितने में बेचना है, हंड्रेड रुपीज में बेचना है, वन ट्वेंटी में बेचना है या कितने में बेचना है। बेसिकली आप इसको ये समझिए कि ऑयल की एक मंडी है, पेट्रोल की एक मंडी है, जहां पर रेट यहां के जो सेलर है वो डिसाइड कर रहे हैं, और इस तरीके से Inflation हो जाती है अगर, तो उसको बोलते हैं हम लोग कार्टेलाइजेशन ऑफ प्रोड्यूसर्स। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो इस तरीके से पूरा सिस्टम होता है। एक्चुअली में हुआ क्या था, ओपेक की कहानी बता देता हूं। शुरू में क्या हुआ था कि जो ऑयल प्राइस होती थी वो डिसाइड तो इन्हीं के द्वारा हो रही होती थी, लेकिन ये प्राइस जो होती बहुत कम होती थी, मतलब समझ लीजिए twenty to thirty dollar per barrel हुआ करती थी, बहुत ही कम। फिर क्या हुआ, ओपेक वाले आपस में मिलकर क्या ये कहे यार हम लोग बहुत सस्ते में दे रहे हैं। अब यहां पर ट्वेंटी थर्टी कैसे डिसाइड हुआ, डिमांड एंड सप्लाई से। तो ये तो मार्केट एक्सपोजर पे था, मार्केट फैक्टर्स पे डिसाइड हो रहा था, लेकिन ओपेक वाले फिर साथ में और कहे यार बहुत ज्यादा ही ये पैसा कम है, इतना हमें नहीं रखना है क्योंकि दुनिया वाले डिमांड ज्यादा करेंगे अगर हम लोग सप्लाई थोड़ी सी कम कर दें। तो इन्होंने क्या किया, प्राइस को hundred hundred fifty dollar per barrel ले जाने की बात करी। तो इन्होंने क्या है, खुद से प्राइस डिसाइड किया और अकॉर्डिंगली they acted. और इस तरीके की जो चीज होती है उसको हम लोग कार्टेलाइजेशन बोलते हैं। इसके अलावा आप लोग बात कर सकते हैं, सब्जी मंडी वगैरह में भी गए होंगे अगर, तो मंडी वगैरह में भी देखा होगा आपने कि ये लोग अपना प्राइस डिसाइड कर लेते हैं। रोड पे आपने जितने ठेले देखे होंगे, सब जो भी फ्रूट्स वगैरह के होते हैं वो सब एक साथ अपना प्राइस एक डिसाइड कर लेते हैं और उसी पे बेच रहे होते हैं। तो ये जो होती है इस पूरे को बोलते हैं कार्टेलाइजेशन। क्लियर हो गया क्या चीज है कार्टेलाइजेशन? ओके, ये कोई मार्केट एक्सपोजर वगैरह नहीं है। तीसरी होती है होर्डिंग, या इसी को बोल सकते हैं हम स्टॉक करके रखना। मान लेते हैं ओनियन की प्राइस है, ओनियन की प्राइस मान लेते हैं कि दो सौ किलोग्राम मेरे पास पड़ी हुई थी, लेकिन अगर दो सौ किलोग्राम को मार्केट में अगर निकाल दिया जाएगा, डिमांड अगर सौ की है, दो सौ अगर आप मार्केट में निकाल देंगे तो ऑब्वियसली इसकी प्राइस जो होती है वो गिर जाएगी। डिमांड एंड सप्लाई, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो अब मैं क्या करूंगा कि इस दो सौ को स्टॉक कर लूंगा।
और मैं केवल और केवल फिफ्टी केजी निकालूंगा। डिमांड हंड्रेड की फिफ्टी केजी पहुंचेगा, अपने आप प्राइस जो होती है वो राइज कर जाएगी। तो ये मैंने जो मेजर लिया वो अनएथिकल मेजर था, because this was not the reality. In reality what I had, I had two hundred kilograms of onion, but मैंने इसको स्टॉक कर लिया, इसको होल्ड कर लिया, इसको रोक लिया। This is illegal. लेकिन इलीगल हर एक आइटम के केस में नहीं होता है, इलीगल होता है केवल और केवल इसेंशियल आइटम के केस में। इसेंशियल आइटम्स, इसेंशियल आइटम जैसे कमोडिटी, फूड के मार्केट, जो भी फूड वगैरह होता है उसमें होती है। हालांकि इसेंशियल आइटम को अभी देखिए कोविड के केस में गवर्नमेंट ने कई सारे आ, मतलब रेगुलेशंस भी निकाल दिए हैं, हम लोग एक साथ ही बात कर लेंगे जब करंट अफेयर्स में देखेंगे। तो ये चीज होती है। तो होर्डिंग बेसिकली आप नहीं कर सकते हैं, this is illegal in case of essential item, otherwise it is a cause for inflation. तो इन्फ्लेश कर रहा है क्योंकि प्राइस राइज ये करा दे रहा है। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा हमारा पूरा का पूरा Inflation और Inflation के कौन कौन से रीजंस हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब एक एक के बारे में देखिए यहां पर लिखा हुआ है, जैसे डिमांड पुल हो गया, too much money chasing too few goods as wages increase with increase with an economic system people will have more money to spend on consumer goods, और ये सब चीजें आप देख सकते हैं कि फिर डिमांड बढ़ गई। कॉस्ट पुश के बारे में सिमिलरली लिखा है, when companies are faced with increased input cost like raw material, goods and wages, they will preserve their profitability by passing this increased cost of production. तीसरी इंपोर्टेड में ये भी हम लोगों ने देख लिया कि रुपी की वैल्यू के बेसिस पे हो जाती है। स्ट्रक्चरल के बारे में हम लोगों ने देख लिया, जो भी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स क्रिएट की जाती हैं। स्पेकुलेशन के बारे में हम लोगों ने देख लिया और कार्टेलाइजेशन के बारे में भी हम लोगों ने देख लिया। Okay, coming to our kind of inflation की कितने टाइप का होता है Inflation. तो अभी मैंने आप लोग को बताया था कि पांच रुपए की चीज हो सकता है कि छह रुपए पे चली जाए, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो जाए। पांच रुपए की चीज हो सकता है आठ रुपए पे चली जाए, यहां पर हो जाएगा सिक्सटी परसेंट इंक्रीज। पांच रुपए की चीज हो सकता है कि टेन रुपीज पे चली जाए, हंड्रेड परसेंट का इंक्रीज, और हो सकता है कि ये ट्वेंटी रुपीज पे चली जाए, फोर हंड्रेड परसेंट का इंक्रीज। क्लियर है क्या चीज है? अब यहां पर देखिए अलग अलग टर्म दिया जाता है। जैसे जब कोई बहुत हाई फाई Inflation चली जाती है उसको हम लोग बोलते हैं hyperinflation. This is hyperinflation. अगर मान लीजिए नॉर्मल रहती है तो उसको हम लोग बोलते हैं रनिंग Inflation, रनिंग Inflation. अगर आपको ठीक ठाक है, मतलब कि यहां पर सीन क्या है कि थोड़ा सा अलग हो रहा है, डिसफ्लेशन हो रहा है। ओके, कमिंग टू डिसफ्लेशन, अब जरा यहां पर देखिएगा, पांच रुपए कोई प्राइस थी, अब पांच रुपए से ये बढ़ा, मान लेते हैं कि आठ रुपए, कितने परसेंट का इंक्रीज? सिक्सटी परसेंट का इंक्रीज। अब आगे क्या हो रहा है, इसकी प्राइस बढ़ करके हो रही है, मान लेते हैं कि टेन रुपीज, टेन रुपीज होगी तो कितने परसेंट का इंक्रीज हो रहा है? ट्वेंटी फाइव परसेंट का इंक्रीज हो रहा है।
पच्चीस परसेंट का इंक्रीज इस तरीके से देखेंगे तो ये वैल्यू जो साठ परसेंट से इंक्रीज हो रही थी वो अभी भी इंक्रीज कर रही है, लेकिन जो रेट ऑफ इंक्रीज है, जो रेट ऑफ इंक्रीज है वो अब कम हो गया है। इस तरीके से जब रेट ऑफ इन्फ्ले जो रेट ऑफ इंक्रीज है वो कम होती है उसको बोलते हैं हम लोग डिसइन्फ्लेशन। फॉर एग्जांपल जैसे मान लेते हैं ये हमारा रेट था जो बढ़ रहा था, this was the rate. अगले साल क्या हुआ, ये रेट जो इस तरीके से बढ़ सकता था वो अब इस तरीके से बढ़ा। तो देखिए Inflation तो हुई ही है, देखिए यहां पर स्लोप है इसका, Inflation तो हुई ही है, बट क्या हुआ है कि जो पहला स्लोप था, जो पुराना Inflation था उससे कम हो गया है। इस तरीके के फेज को बोलते हैं हम लोग डिसइन्फ्लेशन। क्लियर हो गया डिसइन्फ्लेशन क्या है। इसके बाद आता है डिफ्लेशन। डिफ्लेशन का मतलब क्या है, now the value is coming down, यानी कि जो दस रुपए है वो अब आगे जा करके, जैसे पांच से आठ हुआ था, आठ से बढ़ के दस हुआ था, नाउ ये टेन वाला अब ये वापस आठ रुपए पे आ गया है, यानी इसकी वैल्यू गिर गई, वैल्यू गिर गई, ठीक है। तो वैल्यू गिर जाने से क्या हुआ, यहां पर हो गया डिफ्लेशन। डिफ्लेशन ग्राफ में भी आप देख सकते हैं वैल्यू अब नीचे जाना शुरू हो जाएगा। क्लियर, ओके। अब ये वैल्यू नीचे जाएगी, सीधी सी बात है, उससे दिक्कतें आएंगी। क्या दिक्कतें आएंगी अभी हम लोग डिस्कस भी करेंगे। लेकिन ये वैल्यू जब फिर से ऊपर चढ़ना शुरू कर देगी, फिर से एक बार Inflation वापस से अपना अचीव करना शुरू कर देगा, उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्लेशन। फॉर एग्जाम्पल आठ रुपए से फिर वापस बढ़ करके नौ रुपए भी अगर होता है तो ये रिफ्लेशन है, रिफ्लेशन। अभी भी देखिए दस रुपए से कम है, लेकिन हम लास्ट ईयर से कंपेयर ही नहीं कर रहे हैं, we are comparing only with the जो भी इंस्टेंट लास्ट ईयर है उससे हम लोग बात कर रहे थे। एक चीज होती है stagflation. stagflation क्या होता है हम लोग थोड़ी देर में भी बात करेंगे क्योंकि इसमें थोड़ी सी डिफरेंसेस हैं। skewflation अगेन हम लोग थोड़ी देर में बात करते हैं कि बात क्या होती है, कि क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी अलग चीजें होती हैं, उसको हम लोग एग्जांपल्स में ही देखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं यहीं पर पहले, फिर उसके बाद बात करते हैं आगे। देखिए hyperinflation, running Inflation, इन दोनों को पहले देख लेते हैं कि Inflation क्या हमारे मार्केट के लिए जरूरी है, is it important, क्या लगता है आपको होना चाहिए? देखिए Inflation हमारे मार्केट के लिए काफी जरूरी होता है। This makes the market competitive. कैसे कंपिटिटिव बना रहा होता है, देखिए हमारे पास मान लेते हैं कि फोर शॉप्स हैं, चार दुकानें हैं। चारों दुकानों में क्या हुआ है कि चारों दुकान सारे के सारे जितने भी दुकान है वो जनरल स्टोर्स हैं, जनरल स्टोर्स। और इस मोहल्ले में हंड्रेड पीपल रहते हैं, हंड्रेड गाइज are there, ठीक है। सीधी सी बात है, हंड्रेड पीपल या तो इस वाले शॉप पे जाएंगे नंबर वन, या तो number two, number three, number four. अब कोई भी एक आदमी जाएगा वो तुरंत के तुरंत पहली शॉप पर ही जाकर के सारा सामान नहीं लेगा, वो यहां पर जाएगा, यहां की प्राइस को पूछेगा, यहां की प्राइस के साथ कंपेयर करेगा, यहां की प्राइस के साथ भी कंपेयर करेगा, और अल्टीमेटली इसकी प्राइस के साथ में देख लेगा, जिसकी प्राइस कम होगी वहां पर जाके सामान परचेज कर लेगा। प्राइस आपस में कंपेयर होना ही अपने आप में क्या हो गया, कंपटीशन।
कंपटीशन हो जाएगा। वन ऑप्शन is there कि ये लोग पहले से कार्टेलाइजेशन करके बैठे रहें और वो कहें कि हमें कोई भी सामान बेचना है तो इसी रेट पे बेचेंगे, तो ये तो कार्टेलाइजेशन हो गया, this is not legal in our economy. अब आपस में कंपीट करने के लिए इसमें से एक बंदा जरूर होगा जो बाकियों से सस्ता आइटम दे रहा होगा। जैसे मान लेते हैं यहां पर पांच रुपए की पार्ले जी मिल रही है, तो ये कहेगा कि नहीं नहीं मुझे केवल four point four five rupees दे दो या four point nine five rupees दे दो और पार्ले जी लेते जाओ। तो इस बंदे के पास से अब पार्ले जी ज्यादा बिकना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मार्केट कंपिटिटिव कर दिया इसने। तो इस मार्केट कंपटीशन में होगा क्या, लिटिल बिट Inflation आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आपस में ही कंपटीशन स्टार्ट हो गया है। नाउ जब भी कंपटीशन होगा, हल्का सा Inflation आएगा, तो बाहर से इन्वेस्टमेंट आने की काफी ज्यादा डिमांड हो जाएगी। क्यों डिमांड हो जाएगी बाहर से Inflation आने की? क्योंकि अब लोगों की डिमांड काफी ज्यादा हो गई है, सप्लाई देना जरूरी हो गया है, सप्लाई देने के लिए प्रोडक्शन जरूरी हो गया है, प्रोडक्शन जरूरी होने के लिए रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी और साथ में इन्वेस्टमेंट भी काफी जरूरी हो जाएगा। इन्वेस्टर इन्वेस्ट क्यों करेंगे? क्योंकि उनको दिख रहा है कि प्रोडक्शन यहां पर करना पड़ेगा और इससे हम अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो थ्रू this process ये चीजें होती हैं। लेकिन ये अगर Inflation twenty to thirty percent हो रहा है तब तो गुड इनफ, बढ़िया हो रहा है, लेकिन यही Inflation अगर हंड्रेड परसेंट क्रॉस कर जाए तो इससे होगा क्या कि ये जो डिमांड है, ये डिमांड तभी हो पाई है जब इनके पास में पैसा पड़ा हुआ था, इनकी परचेजिंग हो रखी थी, परचेजिंग पावर थी। लेकिन अगर इनकी परचेजिंग पावर गिर जाती है, यानी इनका सेविंग्स वगैरह गिर जाता है, तो अब क्या डिमांड उठेगी क्या? नहीं, डिमांड गिर जाएगी। डिमांड अगर गिर गई, सप्लाई आपने उतना ही रखा, तो प्राइस अब और धड़ाम से नीचे गिर जाएगा। यानी कि आपको सप्लाई को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। सप्लाई को कंट्रोल करेंगे, सीधी सी बात है, प्रोडक्शन को कंट्रोल करेंगे, प्रोडक्शन को कंट्रोल करेंगे यानी कि इन्वेस्टमेंट को कंट्रोल करेंगे, और अल्टीमेटली जो यहां पर इन्वेस्टमेंट आ रही थी उसे रोकना पड़ेगा। तो यहां जो प्रॉफिट जनरेट हो रही थी वो अब प्रॉफिट नहीं, not profit बन जाएगा। यानी कि अगर लॉन्ग टर्म में अगर बात किया जाए तो Inflation लॉन्ग टर्म में या hyperinflation हमारी इकोनॉमी के लिए अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। शॉर्ट Inflation काफी ज्यादा अच्छा होता है। इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया है कि four plus minus two percent इतना बोला हुआ है कि इसको Inflation हम लोग रख सकते हैं। This is sustainable inflation. Clear हो गया क्या चीज है? एक छोटा सा एग्जांपल और हम लोग देखते हैं जरा ग्रीस का, उससे आपको और क्लैरिटी आ जाएगी कि Inflation की क्यों इतना जरूरत है। ग्रीस में कहानी यह है, ग्रीस में आप लोगों ने सुना होगा कि यहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी, इकोनॉमिक क्राइसिस।
हुआ क्या था ग्रीस की इकोनॉमिक क्राइसिस में? ग्रीस की इकोनॉमिक क्राइसिस में क्या हुआ था? फैक्ट पे मत ध्यान दीजिएगा, केवल और केवल कंसेप्ट पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हुआ क्या था, ग्रीस की अपनी खुद की अपनी करेंसी है, जैसे हमारे इंडिया की करेंसी है इंडिया रुपी, वैसे ही ग्रीस की करेंसी थी। लेकिन यूरोप में क्या होता है कि यूरोप में कई सारी कंट्री मिल करके यूरो अपनी एक कॉमन करेंसी चलाती है। कॉमन करेंसी कॉमन करेंसी चलाने के पीछे रीजन ये होता है कि यहां पर एक्सचेंज रेट का कोई केस नहीं रहता है और मार्केट ओपन होने की वजह से ये आपस में काफी इजीली ट्रेड कर लेते हैं और कोई भी इनको घाटा नहीं हो पाता है एक्सचेंज रेट का, क्योंकि आपस में सीधी सी बात है, सेम करेंसी है, सेम मार्केट है, सेम चीजें। अब जैसे इसमें केस यही हो गया कि आप यूपी में कोई सामान खरीद रहे हैं या केरल में कोई सामान जाके खरीद रहे हैं, बात एक ही है, ठीक है। ग्रीस ने कहा कि यार हमको भी चाहिए ये यूरो, हमको भी चाहिए। यूरोप ने कहा कि देखो यार यूरो हम उसी को देते हैं जिसका डेप्ट टू जीडीपी रेशियो साठ परसेंट से या उससे कम होता है। ग्रीस का डेप्ट टू जीडीपी रेशियो उस समय अस्सी नब्बे परसेंट काफी ज्यादा था मतलब, तो यूरो इनको ऑफर नहीं किया जाता, यूरो ऑफर नहीं किया जाना था। अब क्या करेगा ग्रीस? अब ग्रीस लेगा बैकडोर का सहारा। बैकडोर के सहारे में क्या होगा कि ये जो डेप्ट टू जीडीपी रेशियो है इसको एडजस्ट किया जाएगा, एडजस्ट किया जाएगा। एक ऑप्शन है लीगल तरीके से, सही तरीके से और सस्टेनेबल तरीके से किया जाए। दूसरा होता है इलीगल तरीके से और छिपा करके, छिपा कर। इन्होंने क्या किया, एक डेप्ट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को पकड़ा, गोल्डमैन सैक्स, गोल्डमैन सैक्स। इन्होंने क्या किया, इसकी जो बैलेंस शीट थी उस बैलेंस शीट में चेंजेस किए और चेंजेस करने के कारण इनका जो डेप्ट टू जीडीपी रेशियो है उसको साठ परसेंट से कम ला दिया। कम लाने के कारण अब ग्रीस भी यूरो वाला बन गया था। लेकिन इसमें क्या है, इन्होंने तो चोरी की है, इन्होंने तो जो सिस्टम दिखाया वो तो गलत दिखाया है। इनका जो डेप्ट टू जीडीपी रेशियो है वो मोर देन साठ परसेंट था, इनफैक्ट अस्सी टू हंड्रेड परसेंट के बीच में चल रहा था। अब इससे ग्रीस ने यह सोचा कि यार जब हम यूरो ले लेंगे तो हमारा ट्रेड काफी अच्छा हो जाएगा, ट्रेड काफी अच्छा हो जाएगा तो हम लोग जो ये चोरी किए हुए हैं ये हम लोग रियलिटी में बदल देंगे, साठ परसेंट वाली चीज रियलिटी में बदल देंगे, इकोनॉमी हमारी एकदम बेहतरीन हो जाएगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जो यूरो था वो कुछ खास ग्रीस में अंतर नहीं दिखाया, ग्रीस में कुछ खास ट्रेड बढ़ नहीं पाया, क्योंकि ग्रीस में जितने भी लोग हायर क्लास के थे वो तुरंत के तुरंत निकल जाते थे ग्रीस के बाहर, जर्मनी चले जाते हैं, इटली चले जाते हैं या फिर कहीं फ्रांस वगैरह चले जाते हैं, तो they trade from there.
ग्रीस में कुछ खास प्रोडक्शन हो नहीं पाई, जिसके कारण से इनकी इकोनॉमी लगातार ट्रिपल डाउन गिरना शुरू कर दे रही थी। अब यहां से हुआ क्या, अब एक बार आपने चोरी कर लिया तो आप लगातार उस चीज को छिपाते ही रहेंगे। छिपाते रहने के कारण से जो फिस्कल डेफिसिट था वो फिस्कल डेफिसिट लगातार बढ़ते जा रहा था। क्यों? क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो लगातार जो होती है छिपा रही है। बजटरी मेजर, जब भी बजट दिखाना हो रहा है तो वो लोग लगातार छिपाते जा रहे हैं। लेकिन इनको किसी तरीके से ये डेफिसिट तो पूरा करना ही था, मतलब इसको डेफिसिट को इंप्रूव तो करना ही था। तो डेफिसिट को इंप्रूव करने के लिए इन लोगों ने, हम लोगों ने क्या देखा था कि आप अपनी एक्सपेंडिचर को कम करिए और इन, जो इनकम है उसको बढ़ा लीजिए। इनकम को बढ़ाने के लिए इन्होंने क्या किया, टैक्स, एक्स्ट्रा टैक्स जनता पर मारना शुरू किया, जनता से टैक्स वसूलना शुरू कर दिया और जो भी पहले सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स दिए जाते थे उसको भी कम करना शुरू कर दिया। जनता बोली ये तो बहुत गड़बड़ है यार, ये तो धोखा हो रहा है, ये तो हमारे साथ, ये तो डेमोक्रेसी ही नहीं है, this is black democracy. तो जनता ने क्या किया, यहां की जो भी गवर्नमेंट थी उसको गिरा दिया। गिरा देने के बाद क्या हुआ, जो भी नई पार्टी सामने आती है वो पार्टी कहती है कि हम सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट जो दिए जाते थे पहले वो भी देंगे और टैक्स में भी आपको छूट देंगे, मतलब टैक्स जो लगातार ये बढ़ाई जा रही है ये वाला काम हम नहीं करेंगे। जनता ने कहा तुम छिपे कहां थे, अभी तो तुम हमारे प्रेसिडेंट बनोगे। तो जनता ने उस बंदे को प्रेसिडेंट बना दिया। लेकिन इससे हुआ क्या कि अगेन वो जो पार्टी थी वो भी अगेन जब पावर में आती है तो उसको भी दिखता है कि यार ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी है, जब तक हम सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स और टैक्स को लेना नहीं शुरू करेंगे, वसूलना नहीं शुरू करेंगे, तो ये फिस्कल प्रॉब्लम कभी सुधरने वाली नहीं है। तो अगेन सेम चीज होना शुरू हो गई। इस तरीके से फिर से जनता परेशान होना शुरू हो गई। जनता को लगा कि यार हमारे साथ तो धोखा हो गया है। तो जनता ने अगेन जो होती है गवर्नमेंट की फॉल डाउन की। न्यू गवर्नमेंट जब सामने आती है तो न्यू गवर्नमेंट कहती है कि ठीक है, थोड़ा टैक्स तो देखिए आपको देना पड़ेगा क्योंकि कंडीशन यही है आपके सामने जो मैं बता रहा हूं, और ये हुई है क्योंकि पुरानी गवर्नमेंट ने आपके साथ धोखा किया है। अब जनता बोली यार क्या किया जा सकता है। इन्होंने कहा, गवर्नमेंट ने कहा कि देखिए कुछ टैक्स आप दीजिए, कुछ कंट्रीब्यूट आप करिए, बाकी हम लोग बाहर से, मतलब कि I am F से हम लोग मदद लेंगे। I am F ने इनको एक बेल आउट पैकेज दिया। बेल आउट पैकेज, हालांकि बेल आउट पैकेज लगातार देते आ रहे थे और ये fourth time bail out bail out package दिया। वो बेल आउट पैकेज देने का मतलब है कि इनको पैसा दिया गया, सीधी सी बात है, पैसा दिया गया और इनसे बाद में वसूला जाएगा। इनको कुछ कंडीशंस भी बताई गई, I am F ऐसे ही पैसा नहीं देता है, टर्म्स एंड कंडीशंस में देता है। तो इन्होंने, गवर्नमेंट ने इन कंडीशंस को माना और अल्टीमेटली बेल आउट पैकेज को लेकर के इन्होंने इकोनॉमी को सुधारना शुरू किया।
तो जो ग्रीस की इकोनॉमी है वो अभी भी नाइनटीन एटीज़ के बराबर की इकोनॉमी के बराबर चल रहा है, तो काफी पीछे हो चुका है। ऐसा बोला जाता है कि ट्वेंटी सिक्सटी तक जाकर के ग्रीस अपनी टू थाउजेंड टेन वाली इकोनॉमी को अचीव कर पाएगा, अगर ये वाली प्रॉब्लम नहीं होती तो। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो बेसिकली ग्रीस में भी सेम प्रॉब्लम हुई थी। Inflation इनको एक रनिंग Inflation बना के रखना था, लेकिन running inflation ultimately hyperinflation में बदल गया और ये hyperinflation ultimately economy को क्रिपल डाउन कर दिया, काफी ज्यादा गिरा दिया। तो ये पूरा का पूरा कहानी है जो कि हम लोगों ने देखा इस ग्रीस की कहानी को लेकर के। आपको एक आइडिया लग गया होगा बेसिकली कि क्या Inflation कितना ज्यादा जरूरी है। तो Inflation के बारे में अगर बात करें तो twenty to thirty percent inflation is a good for the economy, क्योंकि ये इकोनॉमी में कंपटीशन जनरेट करेगा। इससे ज्यादा अगर होगा तो obviously there will be problems. Okay, तो हम लोगों ने काफी कुछ देख लिया। अब जरा हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग पहले stagflation skewflation समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखिए stagflation के बारे में। stagflation का मतलब है when the combination of inflation and unemployment usually in the time of recession। होता क्या है इसमें? इसमें होता क्या है, इसमें Inflation बढ़ रही होती है, Inflation बढ़ रही होती है, साथ में अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रहा होता है। जैसे फॉर एग्जांपल रिसेशन का पीरियड चल रहा है, रिसेशन रिसेशन और डिप्रेशन में अंतर क्या होता है? रिसेशन का मतलब होता है इकोनॉमी अभी गिरना शुरू हुई है लेकिन अभी गिर नहीं गई है, ठीक है। This is slow down basically. Slow down जब लॉन्ग टाइम तक चल जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं रिसेशन। रिसेशन जब लॉन्ग टाइम तक चल जाता है तो डिप्रेशन आ जाती है, मतलब अब यहां पर इकोनॉमी में प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है, प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है। तो रिसेशन में क्या हुआ कि suppose this is the graph and this is the expansion, now this is this is depression, ठीक है, ये डिप्रेशन हो गया है, लेकिन ये हमारा जो है वो रिसेशन टाइम है, ये रिसेशन टाइम है। अभी भी इकोनॉमी जो होती है वो ठीक ठीक है, प्रॉस्पेरिटी में है, लेकिन रिसेशन आ गया है। रिसेशन आने के पर क्या होता है कि लोगों की जो इनकम होती है, मतलब जो सेविंग्स होती है, वो रिलेटिवली कम होना शुरू हो जाती है और अल्टीमेटली जो Inflation है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। लॉन्ग टर्म इफेक्ट Inflation बढ़ना शुरू हो जाता है। लेकिन कंपनी के पास चूंकि अपने पास कोई साधन नहीं है तो वो क्या करेगी, लोगों को फायरिंग करना शुरू कर देती है, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ना शुरू हो जाता है। तो inflation at the same time unemployment, इसको हम लोग बोलते हैं stagflation. ये स्टैग कर रहा है, कंपनी जो होती है वो स्टैग कर रही है। क्यों? क्योंकि वन साइड इनकी कॉस्ट भी बढ़ गई है, अनदर साइड अनएम्प्लॉयमेंट भी इन लोगों ने बढ़ा दिया, तो स्टैग कर रही है। क्लियर हो गया क्या चीज है stagflation.
चलिए खैर, इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा डिसइन्फ्लेशन। डिसइन्फ्लेशन तो ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि जब भी reduction in the rate of inflation हो जाता है तो उसको हम लोग डिसइन्फ्लेशन बोलते हैं। डिफ्लेशन के बारे में हम लोगों ने बात किया कि जनरल प्राइस जो गिर जाती है उसको बोलते हैं। रिफ्लेशन वापस से जब राइज करना शुरू कर देता है तो उसको हम लोग रिफ्लेशन बोलते हैं। skewflation का मतलब जरा समझिएगा, यहां पर होता क्या है, मान लेते हैं जैसे कोविड नाइनटीन, काफी अच्छा कोविड नाइनटीन से देखिए बहुत सारे कंसेप्ट आपको सीखने को मिल जाएंगे, ना सिर्फ Economics बल्कि पॉलिटी वगैरह में सब में सीखने को मिल जाएगा। ओके, तो देखिए कोविड में क्या हो रहा है कि हमारे कुछ आइटम, कुछ गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे हैं जिनका दाम जो है एज it is बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, अपना दाम बना हुआ है। लेकिन वहीं एक ऐसी कुछ कमोडिटीज हैं, कुछ कमोडिटीज ऐसी हैं जिनकी प्राइस लगातार राइज करती जा रही है। अगर आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ रहे होंगे तो देखे होंगे गोल्ड की प्राइस काफी ज्यादा राइज कर गई है। तो this is the time of recession. देखिए इस समय रिसेशन चल रही है, क्यों? इकोनॉमी में कुछ भी प्रोडक्शन नहीं हो पा रही है, कुछ ना प्रोडक्शन होने के कारण से यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई है। लेकिन स्टिल वहीं पर एक और एक ग्रुप ऑफ आइटम है, ग्रुप ऑफ गुड है जो लगातार प्राइस राइज करते आ रहा है। इस तरीके के कॉम्बिनेशन को हम लोग बोलते हैं, this type of combination is known as what? Skewflation. Skewflation, जहां पर एक टाइप की गुड्स एंड सर्विसेज एकदम अलग बिहेव कर रही है और दूसरे साइड की गुड्स एंड सर्विस बिल्कुल अलग बिहेव कर रही है, तो ये हो जाती है हमारी skewflation. क्लियर हो गया क्या चीज है? It is a phenomena in which there is a price rise of one or a small group of commodity over sustained period of time. Clear हो गया skewflation क्या है, stagflation क्या है and all that. Okay, इसके बाद देखिए कुछ छोटे छोटे और भी टर्म्स हैं, इनको फटाफट देख लीजिए, बहुत ही छोटे छोटे से हैं। जैसे एक होता है Inflation गैप। Inflation गैप का मतलब क्या है? जब भी Inflation बढ़ जाती है तो उसमें गवर्नमेंट की स्पेंडिंग नेशनल इनकम से जितनी ज्यादा बढ़ जाती है उसी को हम लोग बोलते हैं Inflation गैप। इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। डिफ्लेशन गैप क्या होता है? वही चीज उल्टा कर दी है, शॉर्टफॉल हो जाती है जो। इनकम Inflation टैक्स क्या होती है? कुछ नहीं होता है इसमें। जैसे मान लेते हैं कि ये जनता है, पीपल, Inflation के कारण से इनकी जो वेज है वो बढ़ गई है, मान लेते हैं वेज इन्होंने बढ़ा लिया अपनी। वेज बढ़ाने के कारण से मान लेते हैं पहले ये लोग साढ़े चार लाख पाते थे और टैक्स ब्रैकेट में नहीं थे। अब क्या हुआ है, वेज बढ़ाने के बाद इन लोगों की इनकम हो गई है साढ़े छह लाख और ये अब टैक्स ब्रैकेट में आ गए हैं, तो ये टैक्स पेयर्स बन गए हैं। टैक्स पेयर्स बनने के कारण से क्या हुआ, ये लोग टैक्स में आ गए। तो इस तरीके के Inflation को हम लोग बोलते हैं inflation tax. Due to price rise, wage increase, as wage increase, tax on this increase, more revenue for the government. ठीक है, तो इतना कुछ खास नहीं है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है inflation spiral. What is spiral? Spiral कुछ इस तरीके से होता है, स्पाइरल इस तरीके से होता है। यहां पर हो क्या रहा है, जब भी वेज जब भी वेज बढ़ेगा सीधी सी बात है वो क्या करेगा, प्राइस को राइज कराने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई, सीधी सी बात है, डिमांड ज्यादा हो गई है। तो इस तरीके से क्या हो रहा है, when price presses price up, मतलब वेज प्रेसेस प्राइस अप, जो प्राइस होती है वो वेज को कम करने की कोशिश कर देती है। क्यों? क्योंकि यहां पर एक्सपेंडिचर आ गया है। तो इस तरीके की जो सिचुएशन होती है, एक तरफ एक बंदा उठाने की कोशिश कर रहा है, दूसरा बंदा दबाने की कोशिश कर रहा है, तो एक ये स्पाइरल बन जाता है जहां पर प्राइस राइज जो है वो डोमिनेट कर जाती है। इसका मतलब क्या है, सपोज एक मजदूर है, सौ रुपए कमाता है पर डे, ठीक है, पहले ये दस रुपए कमाता था, अब ये सौ रुपए कमा रहा है। तो अब सीधी सी बात है, ये भी चौड़े में आएगा और कहेगा मुझे भी पार्ले जी नहीं, आज मुझे भी ओरियो चाहिए। तो ओरियो खरीदना शुरू कर दिया पार्ले जी से। ये ओरियो वाला कहेगा कि रुको, लगता है परचेजिंग पावर लोगों की बढ़ गई है, ओरियो जो पहले थर्टी रुपए में मिलता था अब वो मिलने लगेगा थर्टी फाइव रुपीज में। तो जो पहले ये सौ रुपए सोचा था, तीस रुपए कट गया, सत्तर रुपए बचाएगा, अब ये पैंतीस रुपए कटेगा और केवल और केवल पैंसठ रुपए बचा पाएगा और अल्टीमेटली इसका जो परचेजिंग है वो गिर जाएगा। तो इस तरीके की जो भी मेजर होती है उसको हम लोग बोलते हैं Inflation स्पाइरल। क्लियर हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट होता है Inflation अकाउंटिंग। कुछ नहीं होता है, जो भी आपका फर्म जो है, जो मतलब प्रॉफिट कमाया उसको Inflation के साथ में जब एडजस्ट कर देते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं inflation accounting. Not important for our G S, छोड़ सकते हैं हम इसको। इसके बाद दो अदर इंफॉर्मेशन आती है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको बोला जाता है headline inflation and core inflation. क्या होता है ये देखते हैं। हेडलाइन Inflation का मतलब ये होता है जो कोई चीज हेडलाइन है, न्यूज हेडलाइन, ठीक है, सनसनी खोज, यानी क्या हुआ, ये है जो काफी ज्यादा वोलेटाइल रहता है, वोलेटाइल रहता है। अब वोलेटाइल प्राइस किसकी होती है? वोलेटाइल प्राइस रहती है पेट्रोल की, पेट्रोलियम प्रोडक्ट की, पेट्रोलियम प्रोडक्ट की वोलेटाइल प्राइस रहती है। इसके अलावा फूड प्रोडक्ट की होती है, क्योंकि ये भी इन्फ्लेशनरी मेजर ले रखा होता है। तो इस तरीके की जो चीज होती है उसको हम लोग बोलते हैं हेडलाइन Inflation, जहां पर प्राइस काफी वोलेटाइल है, प्राइस काफी ज्यादा मार्केट डिस्टॉर्शन के जरिए हो सकती है। दूसरी होती है कोर Inflation. कोर का मतलब ये होता है जहां पर प्राइस मेनली स्टेबल होती है, कुछ कुछ गुड्स होती हैं जिनकी प्राइसेस वगैरह स्टेबल होती है, इस तरीके को बोला जाता है कोर Inflation. कोर में क्या होता है कि जब भी सारे good, all goods and services, all goods and services, इसमें से जब आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट को निकाल देते हैं या फिर फूड प्रोडक्ट को निकाल देते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं कोर Inflation. तो हेडलाइन में क्या चला गया? हेडलाइन में सब चले गए प्लस कोर, ठीक है। अब कोर में से यही माइनस कर देंगे तो आपको क्या पता चल जाएगा, बस सीधी सी बात है, हेडलाइन में से इसको माइनस कर देंगे कोर पता चल जाएगा। तो सारे के सारे दोनों फॉर्मूला एक ही चीज है, बस क्या है आपको एक बार समझ लेना है कि क्या चीज है। क्लियर हो गया क्या चीज है? तो हेडलाइन हो गया entire economic inflation, core inflation हो गया excluding primary articles, foods etcetera which induce volatility, short term fluctuation. Clear हो गया। एक क्वेश्चन आपके लिए, क्वेश्चन ये है कि गोल्ड की price, this is also volatile, fluctuating है, किसमें इंक्लूड करेंगे? हेडलाइन में, हेडलाइन में इंक्लूड करेंगे या कोर में इंक्लूड करेंगे? किसमें करेंगे? कमेंट बॉक्स में बताइएगा किसमें इंक्लूड करना है, विद your argument, argument के साथ क्यों है ऐसा, ठीक है। चलिए खैर, अब हम लोग जरा देखते हैं effect of inflation. Effect of inflation में अगर देखा जाए तो हम लोगों ने इन्फ्लेशनरी मेजर तो देख ही लिया था। अब हम लोग जरा देखते हैं कि ये अलग अलग टाइप में क्या हो सकती है ना। You have already seen this Greece वाली प्रॉब्लम, ग्रीस प्रॉब्लम हम लोगों ने देख रखा है। अब हम लोग जरा देखते हैं कि आखिर में वन बाय वन किस पे किस पे क्या क्या सीन पड़ सकता है। दो केस लेते हैं, केस वन और ये ले लेते हैं, मान लेते हैं कि ये दो हज़ार सत्रह का है और ये दो हज़ार उन्नीस का है। मान लेते हैं एक बंदा है राहुल, ठीक है, दूसरा बंदा है मान लेते हैं मोहित, ठीक है। राहुल ने क्या किया, सपोज ये मतलब अच्छा खासा इनके पास कैपिटल है, पैसा वैसा इनके पास अच्छा खासा है। राहुल मोहित ने क्या किया यार, दोनों फ्रेंड है, मोहित ने क्या कहा, कहा कि यार मुझे कुछ पैसे की जरूरत है यार। राहुल ने कहा कितने की जरूरत है, इन्होंने कहा कि यार तुम एक काम करो एक लाख रुपए दे दो। इन्होंने कहा ठीक है लो, एक लाख रुपए दे दिया, ठीक है। एक लाख रुपए पे इन्होंने कहा कि ठीक है मुझे थोड़ा सा आ, मतलब इंटरेस्ट चाहिए होगा और मैं दो साल के लिए तुमसे ले रहा हूं, और तुम एक काम करो एक लाख रुपए दो, मैं तुम्हें एक लाख दस हजार रुपए दूंगा, एक लाख टेन थाउजेंड रुपीज दूंगा। कब? दो हजार सत्रह में लिए हैं, दो हजार उन्नीस में मैं दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मोहित चालाक था क्योंकि वे मोहित सी ए था। मोहित ने क्या किया, इनके पास अब एक लाख रुपए आ गया, एक लाख रुपए आ गया। उस समय इन्होंने रियल एस्टेट तुरंत के तुरंत जाते ही एक प्रॉपर्टी खरीद ली एक लाख रुपए से। एक लाख रुपए से मान लेते हैं कि प्रॉपर्टी खरीद ली, मान लेते हैं जो भी जो भी प्रॉपर्टी थी, एक हेक्टेयर जमीन खरीद लिया। दो हज़ार उन्नीस में क्या होता है कि मोहित को पता था कि रियल एस्टेट का सेक्टर जो होता है बूम पे आने वाला है, तो मोहित ने जाते ही जो होता है रियल एस्टेट का सेक्टर खरीद लिया था। अब जो एक हेक्टेयर की जो जमीन थी जो मोहित ने एक लाख रुपए में खरीदी थी, अब उस जमीन की कीमत हो गई है चार लाख रुपए। चार लाख में से एक लाख दस हजार, one lakh ten thousand rupees Mohit ने निकाला, इसको सेल आउट किया। सेल आउट करने के बाद से जो पैसा, इसको सेल आउट कर दिया गया, जो पैसा निकला ये वापस से इन्होंने राहुल को दे दिया। और इसके बाद से ये पैसा जितना भी बचा हमारा इनके पास बचा, कितना बचा, near about three lakh ninety thousand, no two lakh ninety thousand इनके पास बच गया, टू लाख नाइन्टी थाउजेंड बच गया। और ये मोहित अपने पास रख लिया। मोहित ने एक भी पैसा अपने पास से लगाया था क्या? नहीं। लेकिन दो साल में उसने क्या अच्छा खासा कमा लिया? हाँ। क्यों? क्योंकि मोहित सी ए था।
समझ में आया क्या चीज है? बेसिकली यहां हुआ क्या, यहां पे हुआ Inflation का इफेक्ट। जो रियल प्राइस, रियल सेक्टर एक लाख रुपए में थी वो चली गई है चार लाख रुपए पे, यानी यहां पर चार सौ टाइम्स इंक्रीज हो गया है। और इस चार सौ टाइम्स का इंक्रीज लिया किसने? डेप्टर ने लिया, डेप्टर ने लिया। क्रिएटर को कोई फायदा नहीं हुआ। क्रिएटर सोच रहा था यार एक लाख रुपए देके एक लाख रुपए दस हजार रुपए एक्स्ट्रा आ जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, इससे बढ़िया उनका Inflation, इससे बढ़िया और क्या इन्वेस्टमेंट होगा। जबकि इन्वेस्टमेंट एक्चुअल में किया किसने था? सी ए ने किया था। क्लियर हो गया? यानी कि Inflation का इफेक्ट किस पे पड़ता है? डेप्टर ज्यादा कमाता है, क्रिएटर नहीं कमाता है। क्रिएटर बेवकूफ बन के रह जाता है। क्लियर? आगे देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आती है एग्रीगेट डिमांड। एग्रीगेट डिमांड का मतलब क्या है? एग्रीगेट डिमांड का मतलब यह है कि जब भी मान लेते हैं कि Inflation आया तो Inflation के कारण से मैंने आप लोग को बताया कि कंपटीशन अच्छा खासा जनरेट हो जाता है। कंपटीशन जनरेट करने के कारण क्या होगा कि डिमांड इनकी काफी ज्यादा हाई हो जाएगी। हाई डिमांड के कारण से इनको सप्लाई भी हाई करना पड़ेगा। हाई सप्लाई करने के कारण से क्या होगा कि इनको प्रोडक्शन ज्यादा करना होगा। इस प्रोडक्शन के कारण से इनको इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा करना पड़ेगा। And this is how the competition growth of the economy, growth of the economy ये हो जाएगी। क्लियर? तो यहां पर अगर देखेंगे तो परचेजिंग पावर बेसिकली जब तक हाई है, जब तक परचेजिंग पावर हाई है तब तक हम लोग बोलेंगे कि एग्रीगेट डिमांड काफी हाई होगा। और ये कब होगा? जब शॉर्ट टर्म Inflation हो, शॉर्ट टर्म Inflation हो, या फिर Inflation आए तो हमेशा वो रनिंग Inflation हो। शॉर्ट टर्म Inflation या फिर रनिंग Inflation, दोनों में से कुछ भी होगा तो हम लोगों को फायदा देखने को मिलेगा, इकोनॉमी हमेशा ग्रोथ करते जाएगी। ठीक है, तो ये चीज हो जाती है हमारे लिए एग्रीगेट डिमांड। इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करें तो देखिए इन्वेस्टमेंट अभी मैंने बोला था कि काफी इंक्रीज करेगा अगर शॉर्ट टर्म में रहती है। What happens if inflation जो होती है लॉन्ग टर्म में अगर चली जाए तो क्या होगा? Inflation अगर लॉन्ग टर्म में चली जाएगी तो यहां पर जो पब्लिक है, जो डिमांड कर रही थी, जो डिमांड कर रही थी मतलब कि जो इनका एग्रीगेट डिमांड था कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनके पास अब परचेजिंग घट गई है, परचेजिंग घट गई है, इनकी सेविंग्स अब खत्म हो गई है। सेविंग्स जब खत्म हो जाएगी तो डिमांड कम हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी तो इनको सप्लाई रोकना पड़ेगा, सप्लाई रोकना पड़ेगा तो प्रोडक्शन रोकना पड़ेगा, प्रोडक्शन रोकना पड़ेगा तो इन्वेस्टमेंट रोकना पड़ेगा, और अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट को एक खतरा हो जाएगा। यानी शॉर्ट टर्म Inflation या running inflation is good for the economy, but long term inflation और hyperinflation is poison to the economy. Clear हो गया क्या चीज है? तो ये इन्वेस्टमेंट की पूरी कहानी हो जाती है जिससे आप लोग देख सकते हैं लॉन्ग टर्म Inflation और शॉर्ट टर्म Inflation के लिए। क्लियर। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है सेविंग्स। सेविंग्स ऑलरेडी हम लोग देख रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में हमेशा कम हो जाएगी और शॉर्ट टर्म में हमेशा बढ़ी हुई रहेगी, क्योंकि ऑब्वियसली वहां पर ज्यादा होगा, ज्यादा प्रोडक्शन, ज्यादा मनी, ज्यादा वेज एंड अल्टीमेटली ज्यादा सेविंग्स। नेक्स्ट आती है टैक्स की बात। टैक्स में अगर देखेंगे और यहां पर टैक्स हम लोग बात कर रहे होते हैं कि वेजेस बढ़ रही हैं, तो टैक्स जो होती है दो होती है, एक होती है जो इनडायरेक्ट टैक्स हो रही है और दूसरी है जो आपकी डायरेक्ट टैक्स हो रही है। प्रोडक्शन अगर आपने बढ़ाया है तो सीधी सी बात है टैक्स भी आप बढ़ा दिए, कौन सा? डायरेक्ट टैक्स भी आपने बढ़ा दिया, इनडायरेक्ट टैक्स भी आपने बढ़ा दिया। इनडायरेक्ट टैक्स क्यों बढ़ गया? क्योंकि क्वांटिटी ऑफ गुड्स, यहां पर इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब इनडायरेक्ट टैक्स का रेट नहीं बढ़ गया, इनडायरेक्ट टैक्स का कलेक्शन बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि क्वांटिटी अब ज्यादा बिकना शुरू हो गई है। सिमिलरली डायरेक्ट टैक्स का ज्यादा बढ़ जाएगा, क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि इनकम ब्रैकेट में काफी लोग आ गए, जिसको हम लोग बोल सकते हैं इनकम टैक्स, जो अभी लास्ट स्लाइड में हम लोगों ने डिस्कस किया है वो वाली चीज। यानी कि अगर शॉर्ट टर्म में बात करते हैं तो tax collection is going to increase, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर बात करें तो अगेन वो चीज फिर से नीचे गिर जाएगी। क्लियर। एक्सचेंज रेट के बारे में बात करें, एक्सचेंज रेट पे क्या प्रभाव पड़ेगा? एक्सचेंज रेट जो रहेगी वो काफी अच्छी हो रहेगी। अच्छी का मतलब क्या होगा? करेंसी डिवैल्यूएट करेगी, करेंसी डिवैल्यूएट करेगी Inflation के कारण से। क्यों करेगी? सीधी सी बात है, देख लीजिए, जब Inflation रहेगा तो इन्वेस्टमेंट रहेगा, इन्वेस्टमेंट रहेगा, सामान आपके महंगे रहेंगे, सामान महंगे रहेंगे तो परचेजिंग रहेगी, परचेजिंग के कारण से अल्टीमेटली क्या होगा कि जो आपका एक्सपोर्ट होने वाला है वो एक्सपोर्ट आपका मार्केट में जो भी होगा वो एप्रिशिएटेड मैनर में होगा। तो अगर शॉर्ट टर्म में बात करें, अगेन शॉर्ट टर्म में बात करें तो जो करेंसी की एक्सचेंज रेट है वो अच्छी रहेगी, एप्रिशिएटेड रहेगी, एप्रिशिएटेड रहेगी। लेकिन लॉन्ग टर्म में क्या होगा, जैसे ही इन्वेस्टमेंट ये खींच लिया जाएगा वैसे ही ये वैल्यू, करेंसी की वैल्यू गिर जाएगी और फिर अगेन इकोनॉमी धड़ाम से नीचे गिर जा रही होगी। ओके, फिर बाकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट आप लोग समझ ही सकते हैं। इंपोर्ट अगर मान लीजिए कि अच्छी प्रोडक्शन हो रही है तो इंपोर्ट ऑब्वियसली आपकी बढ़ी हुई रहेगी, एक्सपोर्ट भी आपकी बढ़ी हुई रहेगी, क्योंकि आपकी प्रोडक्शन, आपकी जो कॉस्ट है वो कम आ रही है और ज्यादा से ज्यादा आप एक्सपोर्ट कर रहे होंगे। ट्रेड बैलेंस इंडिया के फेवर में आना शुरू हो जाएगा क्योंकि ज्यादा से ज्यादा चीजों को निकल रहे होंगे। एम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा क्योंकि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देनी पड़ेगी। वेज भी काफी बढ़ जाएगी, क्यों? क्योंकि सीधी सी बात है कि यहाँ पर लोगों को ज्यादा से ज्यादा वेज देंगे तभी ज्यादा प्रोडक्शन होगा। तो हमें एक इस तरीके से सिस्टम बना के रखना होगा। तो फिलहाल इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं और मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में Inflation के कुछ अदर टॉपिक्स के साथ। ठीक है, अगर आपको कोई डाउट होता है तो ऑब्वियसली आप टेलीग्राम चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसको आप लोग ज्वाइन करके अपने डाउट्स रेज कर सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.